एक सप्ताह पहले 25 जून को patodi में हुई भाजपा की गुरुग्राम लोकसभा स्तर की rally में बहुत कुछ खास था। सबसे खास था सभा में मौजूद सफेद पगड़ी वालों की भीड़। कवरेज करते समय हमसे यह बिंदु छूट गया था। आज उसी की चर्चा करने के लिए मैं आपके साथ हाजिर हूँ। मैं हूँ शैली शर्मा और आप देख रहे हैं njp haryana. पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने की विनती को स्वीकार करें और फिर करते हैं राजनीति की बात। इन दिनों राजनीतिक चर्चा के केंद्र में है केंद्रीय मंत्री व rally के संयोजक rao inderjeetsingh समर्थकों की सफेद पगड़ी। इसे भूपेंद्र सिंह हुड्डा की गुलाबी पगड़ी बनाम rao inderjeetsingh की सफेद पगड़ी कहा जा रहा है। गुलाबी पगड़ी का राज समझ लेंगे तो आपको सफेद पगड़ी का राज समझने में अधिक समय नहीं लगेगा। उदयभान के हरियाणा Congress का अध्यक्ष बनने से पहले सोनिया गांधी या दिल्ली के कांग्रेसी दिग्गजों को जब हरियाणा या दिल्ली में पार्टी की कोई बड़ी rally करनी होती थी, तब हुड्डा अपने समर्थकों की भीड़ अलग से दिखाने के लिए उन्हें गुलाबी पगड़ी पहनाकर rally में पहुंचने की हिदायत देते थे। ऐसा इसलिए ताकि दिल्ली दरबार तक अलग से यह संदेश पहुंच सके कि अधिकांश भीड़ हुड्डा की जुटाई हुई है। हुड्डा नहीं चाहते थे कि उनकी मेहनत का श्रेय दूसरे कांग्रेसी लूट कर ले जाए। वह DRESS CODE के माध्यम से अपनी बात हाईकमान तक पहुंचा देते थे। असलियत में हुड्डा तब हरियाणा में अपने उन विरोधियों का वजन कमतर करके दिखाना चाहते थे जिनके पास पार्टी की बागडोर होती थी। अपनी इन चतुराइयों की वजह से पार्टी की एकता पर अवश्य प्रभाव पड़ा, मगर हुड्डा कई बार यह साबित करने में कामयाब रहे कि हरियाणा में Congress का मतलब हुड्डा भी है। हालांकि दिल्ली में इसे कभी भी पसंद नहीं किया, मगर हुड्डा खेमा किसी न किसी बहाने से अपनी ताकत दिखाता ही रहा। rao inderjeetsingh ने इस बार 25 जून की rally में यही फॉर्मूला अपनाया। हालांकि एक दिन पहले भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ओपी धनखड़ ने सफेद पगड़ी को लेकर rao inderjeetsingh का पूरा बचाव किया, मगर यह पब्लिक है, सब जानती है। patodi में सफेद पगड़ी धारकों की भीड़ यह बता रही थी कि राव का जलवा कायम है। ऐसी स्थिति में अगर हुड्डा की गुलाबी पगड़ी बनाम राव की सफेद पगड़ी कहा जा रहा है तो कुछ भी गलत नहीं है। जब दुकान में सामान मौजूद है तो डिस्प्ले तो करना ही होगा। अपना सम्मान तभी तो बढ़ेगा जब दिल्ली दरबार के पास दुकान ठसाठस भरी होने का संदेश पहुंचता रहेगा। धन्यवाद।